आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is a polyploid species having multiple and identical set of chromosome is called. अब यहाँ हमें बताना है कि पॉलीप्लॉइड जो स्पीसीज होते हैं वो उनके पास क्या होता है, multiple identical set of chromosome. इसे हम क्या कहते हैं? सबसे पहले अगर हम बात करेंगे ह्यूमंस की तो हमें पता है हमारे जो ह्यूमंस में जो नॉर्मल सेल्स होते हैं ये डिप्लॉयड सेल्स होते हैं। ओके, डिप्लॉयड नेचर के होते हैं। ओके, डिप्लॉयड सेल्स यहाँ पर हम कह सकते हैं ये किस फॉर्म में होते हैं, टू एन फॉर्म में। लेकिन वहीं पर अगर हम बात करें प्लांट्स की, ओके, तो प्लांट्स में क्या होते हैं, कुछ ऐसे सेल्स होते हैं, ओके, ऑर्गेनिज्म में क्या होते हैं, कुछ ऐसे सेल्स होते हैं जो कैरी करते हैं या फिर जिनके पास more than two paired set of chromosome होता है। ओके, तो ये अपने पास रखते हैं more than two paired set, set of, okay, two paired set of chromosome. और ये जो कंडीशन होती है इसे ही हम बोलते हैं पॉलीप्लॉइडी। ओके, क्रोमोसोम्स। अब यहाँ पर देखा जाए तो क्वेश्चन में हमसे कह रहा है कि पॉलीप्लॉइड स्पीसीज हैं जो कि हैव कर रहे हैं multiple and identical set of chromosome. तो ये जो कंडीशन होता है इस कंडीशन को हम बोलते हैं ऑटो पॉलीप्लॉइड। ओके, ऑटो पॉलीप्लॉइड बोला जाता है। अब ये ऐसा कंडीशन होता है जिस कंडीशन में हम देखें तो क्या होते हैं, more than one set of chromosomes होते हैं जो कि सेम स्पीसीज से होते हैं। यहाँ पर अगर हम देखें तो ऑटोपॉलीप्लॉइडी ऐसा कंडीशन है जिसमें क्या होता है, multiple set of chromosome होते हैं। ओके, यहाँ पर लिख लेते हैं multiple सेट होता है किसका, क्रोमोसोम का। ओके, शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं क्रोमोसोम का। और ये जो multiple सेट क्रोमोसोम के हैं ये डिराइव्ड होते हैं सेम स्पीसीज से। ओके, सेम स्पीसीज से ये क्या होते हैं, डिराइव्ड होते हैं। तो यहाँ हमारे क्वेश्चन में भी पूछा है यही कि multiple है एंड आइडेंटिकल है। आइडेंटिकल का मतलब ये है कि ये डिराइव्ड हो रहे हैं सेम स्पीसीज से। तो यहाँ अगर हम अपने ऑप्शन फोर्थ को देखें तो ये यहाँ से करेक्ट है। अगर हम फर्स्ट ऑप्शन देखें एलोपॉलीप्लॉइड, तो ये ऐसा कंडीशन होता है जिसमें क्या होता है, multiple सेट ऑफ क्रोमोसोम तो होते हैं, लेकिन ये जो क्रोमोसोम होते हैं ये किससे डिराइव्ड होते हैं, तो ये डिराइव्ड होते हैं किससे, डिफरेंट स्पीसीज से। ओके, और डिफरेंट स्पीसीज से डिराइव्ड होने की वजह से ये हमारे आइडेंटिकल नहीं होंगे, लेकिन हमारे क्वेश्चन में हमें आइडेंटिकल भी बताना है, तो ये इस वजह से रॉन्ग ऑप्शन हो जाएगा।
अब अगर हम यहाँ पर अपने सेकेंड ऑप्शन पर आएंगे दैट इज एम्फीडिप्लॉयड, तो ये एक ऐसा कंडीशन होता है ऑर्गेनिज्म का जिसमें सेल्स या फिर न्यूक्लियस जो होते हैं ये कंटेन करते हैं डिप्लॉयड सेट ऑफ क्रोमोसोम को। ओके, तो ये कंटेन करते हैं डिप्लॉयड सेट ऑफ क्रोमोसोम और ये डिप्लॉयड सेट ऑफ क्रोमोसोम ये कंटेन करते हैं डिफरेंट स्पीसीज से। ओके, ये कंटेन करते हैं किससे, डिफरेंट स्पीसीज से। तो इस वजह से ये भी हमारे क्या हो जाएंगे, रॉन्ग ऑप्शन हो जाएंगे। अब अगर हम एन्यूप्लॉइड की बात करेंगे तो एन्यूप्लॉइड ऐसा कंडीशन होता है जिसमें क्या होता है, या तो एबरेशन हो जाएगी क्रोमोसोम में या फिर हम कह सकते हैं इसमें 45 नंबर ऑफ क्रोमोसोम देखने को मिलेगा, यानी क्रोमोसोम की क्या हो गई, मिसिंग हो गई, या फिर हम यहाँ पर देख, देख सकते हैं 47 नंबर ऑफ क्रोमोसोम, यानी क्रोमोसोम का क्या हो गया, एडिशन हो गया। तो ये कंडीशन भी हमारा यहाँ से रॉन्ग है। इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर ऑप्शन 4 हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।